तो हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है आप सबके दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों मेरा नाम है निखिल और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इक्विटी शेयर्स और preference shares के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे कि इक्विटी शेयर्स और preference shares में क्या डिफरेंस होता है और किसी भी कंपनी के preference shares को कौन खरीद सकता है, कौन इन्वेस्ट कर सकता है preference shares में और preference share वालों को क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और साथ ही साथ अगर आप चाहो तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे कि आप सबको मालूम होगा कि जब भी कोई कंपनी नई खुलती है, अगर उसको बिजनेस स्टार्ट करना होता है तो सबसे पहले उसको पैसा चाहिए। तो पैसा कहाँ से आता है? पैसा आने के दो तरीके होते हैं, या तो कंपनी लोन ले ले या फिर कंपनी अपने शेयर्स को बेच करके मार्केट से पैसा इकट्ठा कर ले। तो कंपनी के पास में दोनों ही ऑप्शन होते हैं कि कुछ पैसा लोन लेकर के इकट्ठा कर लिया जाए और कुछ पैसा शेयर बेच करके इकट्ठा कर लिया जाए। अब कंपनी क्या करती है कि अपने 51% शेयर तो अपने पास ही रखने होते हैं और बाकी का जो हिस्सा होता है उसमें से कुछ इक्विटी शेयर बना दिए जाते हैं और कुछ preference share बना दिए जाते हैं। अब preference share जिसके पास में होता है तो जैसे कि नाम से ही जाहिर है कि उस इन्वेस्टर को प्रेफरेंस दी जाती है कुछ इक्विटी शेयर्स के मुकाबले। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे डिविडेंड की कि इक्विटी शेयर्स में जो डिविडेंड होता है वो फिक्स नहीं होता है, जब profit होता है उसके हिसाब से ही डिविडेंड डिसाइड होता है। लेकिन यहाँ पे जिसके पास में preference share होते हैं उनका डिविडेंड फिक्स्ड होता है। तो पहला मेजर डिफरेंस तो यही होता है इक्विटी शेयर और preference shares में। और अगर किसी केस में कंपनी बंद हो रही है, वाइंड अप हो रही है, तो कंपनी की सारी एसेट्स और सब कुछ बेच करके इन्वेस्टर्स को पैसा लौटाया जाता है। तो उसमें भी preference share वालों को प्रेफरेंस दी जाती है। पहले preference share वालों का पैसा लौटाया जाता है, उसके बाद इक्विटी शेयर्स वालों का नंबर आता है अगर पैसा बचा तो। तो दूसरा मेजर डिफरेंस भी आपको पता चल गया इक्विटी शेयर और preference shares में। अब बात करते हैं यहाँ पे ट्रेडिंग की कि इक्विटी शेयर्स की आप ट्रेडिंग कर सकते हो, लेकिन preference shares की आप ट्रेडिंग नहीं कर सकते। यहाँ पे share market में preference shares को कुछ अलग ही लोग खरीद सकते हैं। जैसे कि टाइप्स ऑफ बायर्स की बात करूं कि कौन इक्विटी शेयर में इन्वेस्ट कर सकता है और कौन preference share में इन्वेस्ट कर सकता है, तो इक्विटी शेयर में आपको मालूम है कि रिटेल इन्वेस्टर इन्वेस्ट कर सकते हैं और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे preference share में रिटेल इन्वेस्टर इन्वेस्ट नहीं कर सकते, यहाँ पे सिर्फ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ही preference shares को खरीद सकते हैं या फिर कोई वेल्दी इंडिविजुअल भी preference share में इन्वेस्ट कर सकता है। अब बात करें यहाँ पे प्राइस इंपैक्ट की, तो अगर प्राइस ऊपर नीचे होता है शेयर्स का तो इक्विटी शेयर होल्डर को डायरेक्ट इंपैक्ट करता है, लेकिन अगर प्राइस ऊपर नीचे होता है तो preference share वालों को कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, because उनका जो होता है डिविडेंड फिक्स्ड होता है और उनको उसकी ट्रेडिंग भी नहीं करनी होती है। तो प्राइस ऊपर नीचे होने का जो इंपैक्ट होता है वो डायरेक्टली इक्विटी शेयर होल्डर्स के ऊपर ही पड़ता है, preference share होल्डर को नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसमें preference share वालों को काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ऐसी भी है जिसमें इक्विटी शेयर वालों को आगे रखा गया है, यानी कि यहाँ पे वोटिंग राइट्स की बात करूँ तो इक्विटी शेयर होल्डर्स को वोटिंग राइट्स मिलते हैं मैनेजमेंट चुनने के लिए, लेकिन preference share होल्डर्स को यहाँ पे कोई भी राइट्स नहीं मिलते हैं। preference share वालों का कोई भी राइट नहीं होता है यहाँ पे कंपनी की मैनेजमेंट में हिस्सेदारी लेने का, लेकिन यहाँ पे इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास में राइट्स होता है कंपनी की मैनेजमेंट में हिस्सेदारी लेने का। तो ये भी एक चीज़ है कि जिसमें इक्विटी शेयर होल्डर्स को प्लस पॉइंट मिलता है। अब बात करूँ यहाँ पे एग्जिट की कि अगर आपको किसी कंपनी के शेयर बेचने हैं या फिर किसी कंपनी के शेयर से छुटकारा पाना है तो इक्विटी शेयर होल्डर डायरेक्टली उस कंपनी के शेयर बेच सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन प्रेफरेंस शेयर होल्डर जो है उस कंपनी के शेयर डायरेक्टली बेच नहीं सकते, ना ही ट्रेड कर सकते हैं। कंपनी उसको बायबैक कर सकती है या फिर कन्वर्ट कर सकती है इक्विटी शेयर्स में। वैसे तो कंपनी इक्विटी शेयर्स को भी बायबैक कर सकती है, लेकिन प्रेफरेंस शेयर वालों के पास यहाँ पे दूसरा ऑप्शन नहीं होता है। सिर्फ उनके पास में एक बायबैक का ही ऑप्शन होता है कि कंपनी उन शेयर को बायबैक कर ले या फिर कन्वर्ट कर दे इक्विटी शेयर्स में। तो दोस्तों यही मेजर डिफरेंस होता है इक्विटी शेयर्स में और प्रेफरेंस शेयर्स में। मुझे उम्मीद है कि आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा और अगर आपको वीडियो ये पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो, तब तक के लिए टेक केयर।